अतियथार्थवाद, जिसे अंग्रेजी में हम कहते हैं surrealism, ये पश्चिमी जगत से आई हुई अवधारणा है और यह पश्चिमी साहित्य का एक आंदोलन है। आज हम इसका ध्यान अध्ययन करेंगे अतियथार्थवाद का। तो यह जो अतियथार्थवाद है इसका अध्ययन हम इन बिंदुओं के आधार पर कर सकते हैं। सबसे पहले देखेंगे प्रस्तावना, फिर अतियथार्थवाद का उद्भव और विकास, अतियथार्थवाद का उद्देश्य, अतियथार्थवाद की प्रमुख प्रवृत्तियां तथा मान्यताएं, अतियथार्थवाद का मूल्यांकन और निष्कर्ष। जैसा कि आपको पता है कि पश्चिमी देशों में बहुत सारे आंदोलन हुए हैं साहित्य को लेकर, विशेषकर फ्रांस में, इंग्लैंड में, अमेरिका में। उन्हीं में से एक प्रमुख आंदोलन है अतियथार्थवाद। तो आज हम लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे। पहले देखते हैं प्रस्तावना। अतियथार्थवाद अंग्रेजी के surrealism का हिंदी पर्याय है। मतलब अतियथार्थवाद को अंग्रेजी में कहते हैं surrealism. साहित्य और कला के क्षेत्र का यह एक ऐसा आंदोलन है जिसका जन्म प्रथम प्रथम विश्व युद्धोत्तर फ्रांस में हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध के उपरांत फ्रांस में इस आंदोलन का जन्म हुआ था और यह साहित्य और कला के क्षेत्र से संबंधित आंदोलन है। साहित्य और कला मतलब जैसे चित्रकला वगैरह है, अन्य कलाएं हैं, ललित कलाएं हैं, उनसे संबंधित यह आंदोलन है। नाम से यथार्थवाद के चरम रूप का भ्रम पैदा करने वाला यह वाद यथार्थवाद से पूर्णतः भिन्न है और एक तरह से स्वच्छंदतावाद की ही अंतिम परिणति है। यथार्थवाद कहने, अति यथार्थवाद कहने से ऐसा लगता है कि यह यथार्थवाद की चरम स्थिति है, लेकिन यथार्थवाद और अति यथार्थवाद दोनों पूरी तरह से एक दूसरे से भिन्न है। यथार्थवाद में जहाँ बाहरी दुनिया है, हमारे जो बाहर की दुनिया है, जिस संसार में हम रहते हैं, उसका यथार्थ चित्रण करना यथार्थवाद का लक्ष्य होता है। लेकिन अति यथार्थवाद हमारे मन के भीतर जो एक दुनिया है, है ना, हमारे मन में के अंदर जो एक संसार है, एक संसार तो बाहर है जिसमें हम रहते हैं और एक संसार वह है जो हमारे मन के अंदर बसा हुआ है, उसके उसका वर्णन करना अति यथार्थवाद का मुख्य लक्ष्य होता है। और स्वच्छंदतावाद की जो बहुत सारी प्रवृत्तियां हैं यह इसके अंतर्गत पाई जाती है। अति अति यथार्थवाद के अंतर्गत स्वच्छंदतावाद की बहुत सारी प्रवृत्तियां पाई जाती हैं, इसलिए यह कहा जाता है कि यह स्वच्छंदतावाद की अंतिम परिणति है, उसकी चरम स्थिति है। यथार्थवाद मूल्य निरपेक्ष भाव से यथार्थ के चित्रण को ही साहित्य तथा कला का लक्ष्य मानता है। यथार्थवाद का क्या कहना है कि कोई जीवन मूल्य और मान्यताओं पर यथार्थवाद की आस्था नहीं है। मतलब जो जैसा है, जीवन के जो घृणित पक्ष हैं जो हम देखते हैं, है ना, चोरी है, डकैती है, लूट मार है, गरीबी है, भुखमरी है, अशिक्षा है, बलात्कार है, मतलब जितने भी प्रकार की जो चीजें हैं वस्तुतः हमारे यथार्थ जगत में, उनका चित्रण ही साहित्य और कला का लक्ष्य कौन मानता है? यथार्थवाद। और उसके मत में यथार्थवाद का क्या मानना है? उसके मत में यह यथार्थ कितना ही विकृत या कुरूप हो, उसे प्रस्तुत करने में हिचकना नहीं चाहिए। तो यथार्थवाद का यह मानना है कि जो यथार्थ जगत है, जो हमारी दुनिया की जो सच्चाई है, चाहे वह कितनी भी कुरूप हो, कितनी भी विकृत हो, कितनी भी घृणित हो, साहित्य अथवा कला में उसे प्रस्तुत करने में हिचकना नहीं चाहिए। इसी भावना का एक दिशा में विकास बीसवीं सदी के तीसरे दशक के प्रारंभ में दादावाद के रूप में हुआ। मतलब 1930 ईस्वी में यथार्थवाद का जो विकास हुआ आगे, तो उसका जब विकास हुआ तो एक नया आंदोलन आया जिसे कहा जाता है दादावाद, और यही आगे चलकर अति यथार्थवाद में परिणत हुआ। तो ये जो दादावाद नाम का जो आंदोलन था, है ना, यथार्थवाद से क्या बना, दादावाद आया, नया आंदोलन आगे आगे चलकर। और दादावाद के बाद नया आंदोलन कौन सा आया, आगे चलकर यही दादावाद अति यथार्थवाद में परिणत हुआ। दादावाद आगे चलकर होगा अति यथार्थवाद। अति यथार्थवाद में बाह्य यथार्थ से भी अधिक मानव के अवचेतन अथवा अर्धचेतन मन, जिसे सबकॉन्शियस माइंड में छिपे हुए यथार्थ को दिया गया। आपने मेरा अगर वीडियो देखा हो गया, हाँ, मनोविश्लेषणवाद में मेरा एक लेक्चर है, उसमें आप मन के तीन भाग मैंने बताए हुए हैं। फ्रायड के अनुसार मन के तीन भाग होते हैं, चेतन मन, अवचेतन मन और अचेतन मन। चेतन मन मतलब कॉन्शियस माइंड, जिस दिमाग के आधार पर हमारी दुनियादारी चलती है, जिसमें पूरे नैतिक मापदंडों के आधार पर हम अपनी हमारी गतिविधियां संचालित होती हैं। चेतन मन के नीचे होता है अवचेतन मन अथवा अर्धचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड, तो इसमें हम सपने देखते हैं। और सबसे नीचे होता है अचेतन मन, अनकॉन्शियस माइंड। अनकॉन्शियस माइंड में हमारी जो दमित इच्छाएं हैं, कुंठाएं हैं, वे सभी वहां पर एकत्रित रहती हैं। और जब हम नींद में सो जाते हैं तो अचेतन मन की जो कुंठाएं हैं, जो दमित वासनाएं हैं, जो इच्छाएं हैं, वो अर्धचेतन मन में आ जाती हैं और हमको सपने के रूप में दिखाई देती है। तो, तो अवचेतन मन अथवा अर्धचेतन मन में जो छिपी हुई भावनाएं हैं उसकी अभिव्यक्ति को अति यथार्थवाद में अधिक बल दिया गया, क्योंकि इनके अनुसार यही वास्तविक तथा विस्तृत सच्चाई है। मतलब यथार्थवाद में जहां बाहरी दुनिया का वर्णन किया जाता था, वहीं अति यथार्थवाद में हमारे अर्धचेतन मन अथवा अवचेतन मन में छिपी हुई जो सच्चाई है उसको, उसका उजागर करना ही इनका मुख्य लक्ष्य था। बाहरी स्तर पर उसका एक बहुत ही छोटा अंश दिखाई देता है। मतलब हमारे मन में जो छिपी हुई भावनाएं हैं, जो हमारी इच्छाएं हैं, जो कुंठाएं हैं, तो हमारे बाहर बहुत कम हम उसको अभिव्यक्ति अभिव्यक्त करते हैं। अवचेतन मन और अर्ध अर्धचेतन मन, जिसे सबकॉन्शियस माइंड कहा जाता है, इसमें स्थित इस आंतरिक यथार्थ में मानव की पशु वृत्तियां तथा दमित वासनाएं निहित होती हैं। मतलब हमारा जो अवचेतन मन है अथवा अर्धचेतन मन है, सबकॉन्शियस माइंड अथवा अचेतन मन है, इसमें हमारे जीवन की सारी हमारे मन की जो इच्छाएं हैं, दमित वासनाएं हैं, कुंठाएं हैं, पशु जैसी प्रवृत्तियां हैं, वे सभी यहाँ पर इकट्ठा रहती हैं। रचनाकार का काम है कि इस यथार्थ को उसके खुले रूप में चित्रण करे, चाहे वह कितना ही विकृत या विभत्स क्यों ना हो। तो रचनाकार का यह दायित्व है कि हमारे अर्धचेतन मन में जो छिपी हुई विकृतियां हैं उनको अपने साहित्य में अथवा कला के माध्यम से अभिव्यक्ति प्रदान करे, चाहे वह कितना ही विकृत क्यों ना हो, घृणित क्यों ना हो, कुरूप क्यों ना हो, विभत्स क्यों ना हो।
इस चित्रण में वह साहित्य शास्त्र या नीति शास्त्र की किसी भी रूढ़ी को नहीं मानता, बल्कि रचना की प्रक्रिया में वह अपनी तरफ से सामग्री में संयोजन व्यवस्था की बौद्धिक चेष्टा भी नहीं करता। विचार जिस प्रकार जिस भी क्रम में उसके मन में आते हैं उसी प्रकार अनायास अभिव्यक्त होते चलते हैं। तो साहित्य शास्त्र, भारतीय काव्य शास्त्र या फिर पश्चिमी साहित्य शास्त्र के जो नियम कानून है, जो नीति शास्त्र के नियम कानून है, जो नैतिक मापदंड है, उनका इन सभी रूढ़ियों को, इन सभी मापदंडों को यह अतियथार्थवाद नहीं मानता है, बल्कि रचना की प्रक्रिया में वो यह भी नहीं जानता जाता कि विचारों को व्यवस्थित क्रम से प्रस्तुत किया जाए। तो अतियथार्थवाद का यह मानना है कि हमारे मन में विचार, जिस भी प्रकार के विचार आ रहे हैं, उन विचारों को हमको अपनी रचनाओं में स्थान देना चाहिए। मतलब इसमें क्या है, कोई व्यवस्थित क्रम नहीं है, विशृंखल है, कोई प्रॉपर ऑर्डर नहीं है। मन में तो विचार, बहुत सारे विचार आते जाते रहते हैं। एक साहित्यकार क्या करता है, विचारों को क्रमबद्ध ढंग से व्यवस्थित करके हमारे सामने प्रस्तुत करता है। लेकिन यथार्थवाद का क्या कहना है, हमारे मन में जो एट रैंडम जो विचार आ रहे हैं, विशृंखलित विचार आ रहे हैं, जिसमें कोई श्रृंखला नहीं, कोई ऑर्डर नहीं है, तो वैसे ही उसको अभिव्यक्त करते चले जाएं, यह इनका कहना है। अब हम देखते हैं अतियथार्थवाद का उद्भव और विकास कैसे हुआ। अतियथार्थवाद प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध का टाइम था 1914 से 1918, जनित विभीषिका का स्पष्ट प्रतिफलन था। प्रथम विश्व युद्ध के भीषण नरसंहार एवं आर्थिक ह्रास ने यूरोपीय समाज को अव्यवस्था, अराजकता, विवेक शून्यता एवं एक प्रकार की नकारात्मक प्रवृत्ति से भर दिया था। प्रथम विश्व युद्ध जब हुआ 1914 से 1918 तक, तो यूरोप में अराजकता की स्थिति पैदा हो गई। इससे यूरोप के समाज में क्या है, नकारात्मक फैल गई, नकारात्मकता फैल गई, मतलब उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई, लोगों में विवेक शून्यता की स्थिति आ गई, अपराध बढ़ गए, मतलब कोई भी ऑर्डर नहीं रहा सोसाइटी में, व्यवस्था अराजक अराजक व्यवस्था पैदा हो गई थी। और इसी कारण इसका प्रभाव किस पर पड़ा, परिणाम स्वरूप कलाकार एवं साहित्यकार इस विश्वव्यापी भीषण तबाही से उबकर एक और तो निराश और हताश होकर कठोर यथार्थ के आघातों से जर्जरित अवचेतन अथवा अर्धचेतन मन के रहस्यमय गह्वरों में विचरण करने लगे, तो दूसरी ओर समाज, धर्म, कला एवं साहित्य की पूरी मान्य मान्य सभी मान्यताओं को धराशायी करने लगे। तो समाज में जो अराजकता की स्थिति हो गई, आर्थिक स्थिति का ह्रास हो गया, कोई ऑर्डर नहीं रहा सोसाइटी में, तो इसका प्रभाव साहित्यकारों पर भी पड़ा, कलाकारों पर भी पड़ा। और इससे क्या हुआ, बाहरी दुनिया में जो कुंठा और निराशा उनमें छा गई, तो वे अपने मन के भीतर एक जो दूसरी दुनिया है जिसमें दमित इच्छाएं हैं, कुंठाएं हैं, वासनाएं हैं, वहां पर वे विचरण करने लगे। और इसी कारण वे समाज और धर्म और कला एवं साहित्य के जो नैतिक मापदंड थे, जो पूर्व के जो मापदंड बनाए गए थे कि साहित्य कैसा होना चाहिए, जिसका समाज से सरोकार होता था, उससे कट गए और उन सभी मान्यताओं को धराशायी कर दिए, खत्म कर दिए, उनको नहीं मानते थे वे। समाज के जो नैतिक मापदंड है कला और साहित्य के और धर्म और नैतिकता के, उसको वे नहीं मानते थे। अतियथार्थवाद दादावाद से सर्वाधिक प्रभावित था। मालूम है आपको, पता बता चुका हूं पर मैं कि दादावाद ही आगे चलकर अतियथार्थवाद हो गया, तो अतियथार्थवाद पर दादावाद इससे बहुत ज्यादा प्रभावित था।
किन्हीं अर्थों में दादावाद अति यथार्थवाद का जनक है। तो अति यथार्थवाद का जनक कौन है? दादावाद। दादावाद से जन्म हुआ है। दादावाद 1916 में ट्रिस्टन जारा द्वारा प्रवर्तित ऐसा आंदोलन था जिसका मुख्य उद्देश्य सभी प्रकार के नैतिक एवं कलात्मक मूल्यों और प्रतिमानों का विध्वंस करना था। तो दादावाद के जनक हैं ट्रिस्टन जारा और दादावाद का जन्म हुआ था 1916 में, इन्होंने इसका प्रवर्तन किया और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि सभी प्रकार के नैतिक एवं साहित्यिक एवं कलात्मक मूल्य हैं, उनका ध्वंस करना, उनको नहीं मानना, उनको खत्म कर देना, इनका उद्देश्य था। दादावाद के समर्थकों ने समाज, धर्म, कला, साहित्य आदि सभी क्षेत्रों के मान्य मूल्यों का विनाश करके नवीन मूल्यों की स्थापना करना ही अपना दायित्व समझा। तो दादावाद के जो प्रवर्तक थे और दादावाद के जो अनुयायी साहित्यकार थे, उनका मानना था कि जो समाज और धर्म और कला, साहित्य आदि क्षेत्र में जो मापदंड बनाए गए हैं कि साहित्य कैसा होना चाहिए, समाज कैसा होना चाहिए, जो धार्मिक और नैतिक और कलात्मक जो मूल्य हैं, उन सभी क्षेत्रों का विनाश करके इनका उद्देश्य था नए मूल्यों की स्थापना करना, नए नियम कानून बनाना। अति यथार्थवादियों ने कला एवं साहित्य के प्रचलित सिद्धांतों को घृणा की दृष्टि से देखना दादावादियों से ही सीखा। तो दादावादी लोग क्या करते थे? कला और साहित्य के जो प्रचलित सिद्धांत थे उसे घृणा की दृष्टि से देखते थे दादावादी लोग। तो इसी को अति यथार्थवादियों ने उनसे ये चीज ग्रहण कर ली। वे भी कला एवं साहित्य के प्रचलित मापदंडों को घृणा की दृष्टि से देखना शुरू कर दिया। इस तरह अति यथार्थवाद प्रथम विश्व युद्ध जनित विभीषिका तथा दादावादी प्रभाव का परिणाम है। तो संक्षेप में हम कह सकते हैं कि अति यथार्थवाद का जन्म क्यों हुआ? अति यथार्थवाद का जन्म हुआ प्रथम विश्व युद्ध की जो विभीषिका थी, बहुत सारे लोग मारे गए थे, समाज में जो निराशा और कुंठा का वातावरण था, तो इसकी जो विभीषिका थी और दादावादी प्रभाव, जो दादावादी जो आंदोलन था उसी का प्रभाव इस पर पड़ा और इसका जन्म हुआ। अति यथार्थवादी आंदोलन की पृष्ठभूमि में फ्रायड, हीगेल तथा मार्क्स के साहित्य सिद्धांतों का पर्याप्त प्रभाव रहा। तो उस समय तीन बहुत महान लोग हुए, एक फ्रायड जो मनोविश्लेषणवादी थे और हीगेल तथा मार्क्स जिनका संबंध अर्थशास्त्र और राजनीति इत्यादि था इत्यादि से था। तो इनके सिद्धांतों का अति यथार्थवादी आंदोलन में बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा। फ्रायड की अचेतन मन, अनकॉन्शियस माइंड संबंधी धारणा, हीगेल का समन्वयवादी चिंतन तथा मार्क्स का चिंत, मार्क्स चिंतन आधारित तत्कालीन अर्थव्यवस्था के खोखलेपन के प्रति वितृष्णा आदि अनेक अवधारणाओं ने अति यथार्थवादी आंदोलन के अभ्युदय में सहायता की। तो तीन प्रकार के जो उस समय जो अवधारणाएं थी, एक तो फ्रायड का अचेतन मन का सिद्धांत था, चेतन मन, अर्धचेतन मन अथवा और अचेतन मन, और हीगेल का जो समन्वयवादी चिंतन था और कार्ल मार्क्स का जो सिद्धांत था। तो इन सभी सिद्धांतों ने अति यथार्थवादी आंदोलन के जन्म में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इन तीनों का प्रभाव इस पर पड़ा। अति यथार्थवाद की परिभाषा देते हुए इस शब्द का वर्तमान अर्थ में प्रयोग सबसे पहले फ्रांसीसी साहित्यकार आंद्रे ब्रेता ने किया।
तो अतियथार्थवाद को सबसे पहले किसने परिभाषित किया और वर्तमान संदर्भ में जिसमें जिसके जिस प्रकार हम अध्ययन कर रहे हैं अतियथार्थवाद, तो इस अतियथार्थवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था फ्रांसीसी साहित्यकार आंद्रे ब्रेता ने 1924 ईस्वी में अपने घोषणा पत्र मैनिफेस्टो ऑन surrealism में किया। वस्तुतः इस आंदोलन का आरंभ यहीं से हुआ। तो इन्होंने एक घोषणा पत्र प्रकाशित किया था 1924 में, आंद्रे ब्रेता ने, फ्रांसीसी साहित्यकार हैं और इसलिए इन्हें ही इस आंदोलन का जनक माना जाता है। 1936 ईस्वी में लंदन में अति यथार्थवादी कला की प्रदर्शनी उद्घाटित हुई। हर्बर्ट रीड जो इस आंदोलन के समर्थक थे ने इसका परिचय प्रस्तुत किया। इस तरह फ्रांस में प्रादुर्भूत अति यथार्थवादी आंदोलन विश्वव्यापी हुआ। तो 1924 में तो इसका जन्म हो चुका था इनके हिसाब से, घोषणा पत्र के हिसाब से। लेकिन इंग्लैंड में इंग्लैंड में इसके प्रचारकर्ता कौन थे, मुख्य प्रचारक ये थे, क्या नाम थे, हर्बर्ट रीड। तो 1936 ईस्वी में लंदन में एक चित्रकला प्रदर्शनी लगी थी और उसमें इस यथार्थवादी कला से संबंधित बहुत सारे चित्र प्रदर्शित किए गए थे। तो हर्बर्ट रीड जो इस आंदोलन के समर्थक थे, उन्होंने इस आंदोलन का विस्तृत परिचय भी दिया। इंग्लैंड में थे ये, इंग्लैंड के थे। इस तरह फ्रांस में जो इस आंदोलन ने जन्म लिया, यह धीरे धीरे पूरा विश्व में फैलने लगा, फ्रांस से इंग्लैंड में चला गया। अनेक अंग्रेजी आलोचकों का विश्वास है कि 19वीं सदी का स्वच्छंदतावाद ही विकसित होकर 20वीं सदी के प्रारंभिक पांच दशकों में अति यथार्थवाद के रूप में परिणत हो गया। तो बहुत सारे अंग्रेजी आलोचक यह मानते हैं कि जो यह अति यथार्थवाद है, यह 19वीं सदी में जो स्वच्छंदतावादी आंदोलन था, रोमांटिक रोमांटिसिज्म का जब जन्म हुआ था, वही रोमांटिसिज्म आगे चलकर क्या बन गया, अति यथार्थवाद में परिणत हो गया, बदल गया। प्रारंभिक पांच दशकों मतलब 50 साल बाद, 1950 के बाद। स्वच्छंदतावादी रहस्यमयता, अब इन दोनों में क्या क्या समानता है देखते हैं। स्वच्छंदतावाद में, रोमांटिसिज्म में और ये अति यथार्थवाद में क्या समानता है। स्वच्छंदतावादी रहस्यमयता मतलब जो अज्ञात प्रीतम के प्रति जैसे आपने महादेवी वर्मा के काव्य में देखा है रहस्यमयता, तो स्वच्छंदतावादी रहस्यमयता अति प्राकृत, अति प्राकृत मतलब सुपर नेचुरल, इस दुनिया से जो अलग है, एवं अतिरंजित कल्पनाशीलता, बहुत ज्यादा कल्पना करना जो कि संभव ही नहीं है वैसा हो पाना, स्वानुभूति को रूपायित करने का प्रयत्न, केवल अपनी अनुभूतियों तक सीमित रहना, अपने मन की अनुभूतियों को अपने साहित्य में परिलक्षित करना, उसको उल्लेख करना, व्यक्तिवादी दृष्टिकोण, आत्मकेंद्रित दृष्टिकोण, व्यक्तिवादी, आत्म प्रकाशन की प्रवृत्ति, अपने बारे में ही बात करना, अपने बारे में ही लिखना, अवचेतन मना स्थितियों को चित्रित करने का संकल्प, मतलब हमारे सब कॉन्शियस माइंड में और चेतन मन में जो भावनाएं हैं, जो फीलिंग्स हैं, इमोशन है, उनको अपने साहित्य में, अपने कला में चित्रित करना, इसका संकल्प आदि अनेक स्वच्छंदतावादी विशेषताएं अति यथार्थवाद की भी विशेषताएं हैं। तो यह स्वच्छंदतावाद में जो विशेषताएं पाई जाती हैं वे अति यथार्थवाद की भी विशेषताएं हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्वच्छंदतावादी तत्व अति यथार्थवाद के भी मूलभूत तत्व हैं। मतलब जो रोमांटिसिज्म के जो तत्व हैं, जो एलिमेंट्स हैं, वे अति यथार्थवाद के भी मूलभूत तत्व हैं। तो दोनों में बहुत समानता है।
किंतु इसके बावजूद भी इसका अर्थ यह नहीं लगाया जा सकता कि स्वच्छंदतावाद ही विकसित होकर अति यथार्थवाद हो गया, क्योंकि दोनों में मौलिक भेद है। तो ठीक है, बहुत सारी प्रवृत्तियां दोनों की समान है, इसके बावजूद भी स्पष्ट रूप से यह नहीं कहा जा सकता, मतलब हमारा ओपिनियन है, स्पष्ट रूप से यह नहीं कहा जा सकता कि स्वच्छंदतावाद ही विकसित होकर आगे क्या बन गया, अति यथार्थवाद, क्योंकि इन दोनों में मौलिक भेद है, बहुत सारे अंतर भी हैं। अब अंतर क्या क्या है? युद्ध विभीषिका तथा दादावाद से आक्रांत अति यथार्थवादी कलाकार मानव मन की नग्न पार्श्विकता, उसकी यौन विकृति के ऐसे अवांछित चित्र भी प्रस्तुत करते हैं जो स्वच्छंदतावादी प्रकृति के सर्वथा प्रतिकूल है। तो जो प्रथम विश्व युद्ध की विभीषिका और दादावाद से प्रभावित होकर अति यथार्थवादियों ने हमारे मन में जो छिपी हुई पार्श्विकता की भावना है, जो वासना की भावना है, जो कुंठा की भावना है, यौन विकृति है हमारे मन में, तो उसका नग्न चित्र प्रस्तुत करते हैं अति यथार्थवादी। लेकिन स्वच्छंदतावादी इस प्रकार का चित्रण नहीं करते, या तो इन दोनों के दृष्टिकोण यहाँ पर प्रतिकूल हो जाते हैं। यही नहीं, मार्क्सवादी दृष्टिकोण से प्रभावित अति यथार्थवादी समाज का पुनर्गठन भी करना चाहते हैं, जो कि स्वच्छंदतावाद के क्षेत्र से बाहर की चीज है। तो मार्क्सवाद का यह मानना था कि समाज में समतामूलक समाज की स्थापना करना, जहां पर ना कोई शोषक हो ना कोई शोषित हो, तो इस प्रकार से वह समाज का पुनर्गठन करना चाहता है मार्क्सवाद। वैसा ही अति यथार्थवाद भी समाज का पुनर्गठन करना चाहता है, समतामूलक समाज की स्थापना करना चाहता है, लेकिन स्वच्छंदतावाद यह नहीं चाहता। ये इनके अंतर है। अब अति यथार्थवादी आंदोलन के विकास की तीन कालावधियां हैं, तीन पीरियड हैं इसके। इसका विकास तीन चरणों पर हुआ था। पहला चरण था प्रथम काल, आंद्रे ब्रेता के प्रथम घोषणा पत्र से प्रारंभ होकर दूसरे घोषणा पत्र के प्रकाशन अर्थात 1924 से उन्नीस सौ उनतीस तक माना जाता है। पहला प्रथम काल। इस काल में यह प्रवृत्ति अचेतन मन, अचेतन मन मतलब अनकॉन्शियस माइंड को बिना तर्क अथवा बुद्धि के बंधन के शब्द देने की कोशिश करते रही। तो जो प्रथम काल था उस समय अचेतन मन को बहुत ज्यादा महत्व दिया गया और हमारे अचेतन मन की जो भावनाएं हैं, जो कुंठा, वासना इत्यादि यौन विकृतियां जो मौजूद है, उन्हीं को साहित्य में प्रतिबिंबित करना, उनका उसमें उल्लेख करना ही इसका मुख्य उद्देश्य रहा। और ये तर्क और बुद्धि को नहीं मानते थे। मन में जो भी भावनाएं हैं, जो भी यौन कुंठाएं हैं, यौन विकृतियां हैं, नग्न पार्श्विकता है, पशु जैसी भावना है, उन सबको साहित्य में अभिव्यक्त कर देना, कला में अभिव्यक्त कर देना, और इस पर तर्क और बुद्धि का कोई नियंत्रण नहीं होना चाहिए कि क्या उचित है, क्या अनुचित है, क्या तर्क और बुद्धि के हिसाब से सही है। तो प्रथम काल था। अति यथार्थवादियों की धारणा रही कि मानव मस्तिष्क को किसी भी किसी प्रकार की पूर्ण विमुक्ति दिलाना ही कला साहित्य के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन होगा। सभी प्रकार के सामाजिक मूल्यों एवं परंपराओं का विनाश करके नवीन मूल्यों की स्थापना करना ही इस प्रथम काल के अति यथार्थवादियों का प्रधान उद्देश्य रहा। मतलब हमारे मन और मस्तिष्क में आने वाले जो भी विचार हैं एट रैंडम, उनको साहित्य में उनको अभिव्यक्ति प्रदान करना साहित्य अथवा कला में, यही इनका मुख्य उद्देश्य रहा। और इसीलिए जो हमारे सामाजिक और नैतिक मूल्य थे, जो हमारी परंपराएं थी, है ना, परंपराओं से प्राप्त जो हमारे मूल्य हैं जो हमको प्राप्त हुए थे, नैतिक मूल्य, उन सभी का विनाश करके, उन सबको नष्ट करके नवीन मूल्यों की स्थापना करना इस प्रथम काल के अति यथार्थवादियों का उद्देश्य रहा। तो पहला चरण में इनका यह उद्देश्य था, किसी भी मूल्य को नहीं मानना और नवीन मूल्यों की स्थापना करना। द्वितीय काल में अति यथार्थवादी साम्यवाद की ओर झुके। साम्यवाद से मतलब क्या है? साम्यवाद मतलब एक समता मूलक समाज जिसमें ना कोई शोषक हो ना कोई शोषित हो, जो कार्ल मार्क्स चाहते थे। तो साम्यवाद की ओर इनका रुझान हो गया। परिणाम स्वरूप इस युग में, इस युग के अति यथार्थवाद में मार्क्सवादी जीवन दर्शन का प्रभाव स्पष्ट परिलक्षित होता है। तो जो द्वितीय काल है उसमें इन, इन पर मार्क्सवाद का बहुत ज्यादा प्रभाव है और यह साम्यवाद की ओर इनका रुझान है। यह काल आंद्रे ब्रेता के दूसरे घोषणा पत्र सेकंड मैनिफेस्टो ऑन surrealism के प्रकाशन से प्रारंभ होकर कम्युनिस्ट पार्टी से संबंध विच्छेद होने के कारण अति यथार्थवादी पत्रिका रिव्यू के प्रकाशन के बंद हो जाने अर्थात 1924 से उन्नीस सौ उनतीस तक माना जा सकता है। तो दूसरे चरण में क्या हुआ है, इनका जो जो घोषणा पत्र प्रकाशित हुआ, यहाँ से शुरू होकर एक यति यथार्थवादी एक पत्रिका का प्रकाशन हो रहा था, उसमें वह पत्रिका प्रकाशन बंद हो गया, तब तक यह समय समय काल चला। इसके बाद अपने तीसरे और अंतिम काल में अति यथार्थवादी कलाकारों एवं साहित्यकारों पर मार्क्सवादी प्रभाव क्षीण हो गया। जो तीसरा चरण था, जो इसका अंतिम चरण था, इसमें इनका मार्क्सवादी प्रभाव इन कलाकारों और साहित्यकारों पर बहुत कम हो गया और उनकी रुचि किधर आ गई, वे स्वदेश प्रेम, धर्म, परिवार व्यवस्था के साथ ही साथ सजग लेखन की ओर भी उन्मुख हुए। तो मार्क्सवादी विचारधारा से ये विमुक्त हो गए, उनसे दूर चले गए। अब इन्होंने अपना उसका विषय क्या बना लिया, साहित्य का या फिर कला का, स्वदेश प्रेम, धर्म, परिवार व्यवस्था इत्यादि, सजग लेखन। अब अति यथार्थवाद का उद्देश्य क्या है, यह देखते हैं। आंद्रे ब्रेता ने अपने प्रथम घोषणा पत्र में अति यथार्थवाद के उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए कहा था कि इसका उद्देश्य मानव मन को किसी प्रकार के भी बंधन से पूर्ण मुक्ति दिलाना तथा आंतरिक और बाह्य सत्य से एकाकार करना है। मतलब इन्होंने प्रथम घोषणा पत्र में कहा था कि मानव का जो मन है, मानव का जो मस्तिष्क है, विभिन्न बंधनों से बंधा हुआ है। मतलब हमारे जो बुद्धि और तर्क के जो बंधन है, जो नैतिकता का बंधन है, जो सामाजिक और नैतिक और धार्मिक जो मापदंड है, उनसे मुक्ति दिलाना इनका मुख्य उद्देश्य है। और आंतरिक और बाहरी दुनिया, मतलब बाहर की दुनिया का तो यथार्थ चित्रण करते ही हैं साहित्य में, लेकिन जो हमारे मन के अंदर की जो दुनिया है, जो यौन कुंठाएं हैं, विकृतियां हैं, पशु जैसा व्यवहार है, इन सभी को भी अपने साहित्य में परिलक्षित करना इनका उद्देश्य था। आंद्रे ब्रेता ने स्वतः चालित, स्वतः चालित मतलब ऑटोमेटिक राइटिंग, राइटिंग लेखन को अति यथार्थवादी साहित्यकार के लिए अपरिहार्य माना। स्वतः चालित लेखन के माध्यम से अवचेतन या अर्धचेतन मन की अभिव्यक्ति में वह आदतों, धार्मिक सामाजिक मान्यताओं, शिल्पगत नियमों आदि से संबंधित किसी प्रकार के भी अंकुश को स्वीकार नहीं करते।
उनकी धारणा है कि यह बंधनहीन अभिव्यक्ति ही मानव और ब्रह्मांड के सही संबंध का उद्घाटन कर सकती है। आंद्रे ब्रेता का यह मानना है ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक राइटिंग मतलब मन में जो भी भावनाएं आ रही हैं उन भावनाओं को साहित्य में अभिव्यक्त कर देना, चाहे उन भावनाओं में किसी भी प्रकार की यौन विकृति हो, पार्श्विक प्रवृत्ति हो, हमारी कुंठा हो, दमित वासनाएं हैं, दमित इच्छाएं हैं, उन सभी को बिना किसी भी प्रकार के धार्मिक मान्यताओं, धार्मिक और सामाजिक मान्यताओं या शिल्पगत जो नियम कानून है, रस छंद अलंकार का जो प्रयोग है या फिर जो नियम कानून है साहित्य का, इनमें से किसी भी प्रकार के बंधन को स्वीकार किए बिना जैसे जैसे हमारे मन में भावनाएं आती जाती हैं उन भावनाओं को अपने साहित्य में अथवा अपना कला में अभिव्यक्त अभिव्यक्ति प्रदान कर देना चाहिए किसी कलाकार को अथवा साहित्यकार को, और इसके द्वारा ही वह मानव मन अथवा जो ब्रह्मांड का जो सत्य है उसको अपने साहित्य में अथवा कला में अभिव्यक्ति प्रदान कर सकता है। मतलब सभी बंधनों से दूर होकर स्वच्छंदता पूर्वक साहित्य में उल्लेख करना चीजों का। अब हर्बर्ट रीड जो इंग्लैंड में इसके प्रवर्तक थे, प्रचारक थे, इनका कहना है हर्बर्ट रीड के अनुसार मनुष्य एक हिमखंड आइसबर्ग की तरह समय के स्रोत के प्रवाह में बह रहा है। जिस प्रकार पानी में प्रवाहित हिमखंड का थोड़ा सा अंश, आइसबर्ग का थोड़ा सा अंश ही जल सतह से ऊपर रहता है, उसी प्रकार मनुष्य का थोड़ा सा अंश ही चेतन अथवा कॉन्शियस माइंड के स्तर पर ऊपर है, अधिकांश अर्धचेतन अथवा अचेतन में छुपा हुआ है। तो हर्बर्ट रीड का यह मानना था जैसे जो आइसबर्ग जब बहते रहता है पानी में तो उसका थोड़ा सा हिस्सा हमको दिखाई देता है, बाकी हिस्सा क्या है, कुछ हिस्सा पानी में डूबा रहता है वो भी दिखाई देता है और बहुत सारा हिस्सा हमको दिखाई नहीं देता है। ठीक वैसे ही मनुष्य का मन तीन भागों में विभाजित है। चेतन मन, चेतन मन के द्वारा हम अपने समाज में व्यवहार करते हैं, समाज के जो नीति नियम कानून है, तर्क और बुद्धि का प्रयोग करते हुए उसके हिसाब से हम जीवन यापन करते हैं। उसके बाद उसके नीचे कौन सा है, अर्ध चेतन मन कौन सा है, अर्ध चेतन मन चेतन मन के नीचे का हिस्सा है जिसमें हम सपने सपने वगैरह देखते हैं। इसके बाद एक होता है अचेतन मन। अचेतन मन क्या है, अचेतन मन में हमारे जीवन में जो दमित इच्छाएं हैं, दमित वासनाएं हैं, कुंठाएं हैं, यौन वर्जनाएं हैं, वे सभी वहां पर एकत्रित रहती हैं। तो जो चेतन मन है वह थोड़ा सा हिस्सा ही दिखाई देता है मनुष्य का, मतलब उसके हिसाब से हम व्यवहार करते हैं। वास्तव में हम समाज में जो व्यवहार करते हैं वह चेतन मन के आधार पर व्यवहार करते हैं, क्योंकि वहां पर समाज के नैतिक धार्मिक सभी मापदंड वहां पर लागू होते हैं। इसलिए हम क्या है, सजग रहकर व्यवहार करते हैं, किसी को बुरा मत लगे, मुंह से कुछ गलत ना निकल जाए। लेकिन अर्ध चेतन मन और अचेतन मन इन सभी नियम कानून को नहीं मानता है। अतः अति यथार्थवादी कवि या चित्रकार का लक्ष्य इस अधिकांश को विवेक के अंकुश से मुक्त करके प्रकट करना होता है। इसलिए अति यथार्थवादी जो कवि या कलाकार है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, हमारे जो अर्ध चेतन मन अथवा अचेतन मन में जो दमित इच्छाएं हैं, कुंठाएं हैं, वासनाएं हैं, यौन लिप्साएं हैं, उनको विवेक से मुक्त करके, बुद्धि से मुक्त करके उनको यथावत चित्रण करना ही उसका उद्देश्य है। इस प्रकार अति यथार्थवाद के सिद्धांतानुसार सामान्य जगत से परे जो जगत है वही अधिक यथार्थ है, उसका चित्रण ही कलाकार का दायित्व है। तो सामान्य जगत क्या है, जो हमारी बाहरी दुनिया है जिसमें हम रहते हैं, तो उसका उसका यथार्थ उतना महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि उससे परे जो जगत है, जो हमारे मन के अंदर की दुनिया है, मतलब एक तो बाहरी दुनिया है और बाहरी दुनिया के समानांतर हमारे मन में एक अलग ही दुनिया है जिसमें ये सारी भावनाएं छुपी हुई हैं, तो वही अधिक यथार्थ है और उसी जो छुपे हुए भाग है उसका चित्रण करना ही कलाकार का अथवा साहित्यकार का दायित्व है। स्वतः चालित लेखन को हर्बर्ट रीड ने अपने निबंध मिथ ड्रीम एंड पोएम में मन की एक ऐसी अवस्था के रूप में माना है जिसमें अभिव्यक्ति तुरंत नैसर्गिक रूप में होती है। तो हर्बर्ट रीड ने एक निबंध लिखा था मिथ ड्रीम एंड पोएम, इसमें उन्होंने माना है कि स्वतः चालित लेखन क्या है, मतलब स्वाभाविक रूप से जैसी भावनाएं हमारे मन में जन्म ले रही हैं, अच्छी बुरी जो भी, उनको नैसर्गिक रूप में प्राकृतिक रूप में अपने साहित्य अथवा कला के माध्यम से व्यक्त कर देना। अर्थात भावचित्र और उसकी शाब्दिक प्रतिकृति में कोई अंतर नहीं आता। जैसे हमारे मन में कोई पार्श्विक प्रवृत्ति, कोई पार्श्विक भावनाएं आ रही हैं, कोई यौन भावना आ रही है, किसी के प्रति आकर्षण की भावना है, तो उसको वैसे ही साहित्य में अथवा कला में अभिव्यक्ति प्रदान कर देना। मतलब मन में जो भावनाएं हैं उनमें कोई दिमाग या तर्क बुद्धि नहीं लगाना है कि नैतिक रूप से यह सही है कि गलत है। चाहे कितनी कितने भी गंदे और कुत्सित विचार आ रहे हैं, बेकार के विचार आ रहे हैं, उनको वैसे ही लिख देना बिना अपना तर्क या बुद्धि या विवेक का इस्तेमाल किए। शिल्पगत नियम और विधान में भी अति यथार्थवादियों की कोई आस्था नहीं है। जो कला के अलग अलग शिल्प होते हैं, लिखने की जो शैली होती है या विधान होता है, जो नियम कानून होते हैं कि महाकाव्य है, खंड काव्य है, रसछंद अलंकार ऐसा है, इस पर भी इनकी कोई आस्था नहीं है। भाषा एवं व्याकरण के बंधन में उन्हें स्वीकार नहीं है। मतलब भाषा और व्याकरण का जो बंधन होता है जो साहित्य में, कि हमको उदात्त भाषा, अच्छी भाषा का प्रयोग करना है, श्रेष्ठ भाषा का प्रयोग करना है, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं होना चाहिए, यह बंधन में उन्हें स्वीकार नहीं है। वे शब्दों को स्वतः जीवित बिंबों के रूप में स्वीकारते हैं, किसी प्रकार के शास्त्रीय अलंकरण में उनका विश्वास नहीं है। इनका कहना है कि जो शब्द मन में आने वाले जो शब्द हैं वे अपने स्वयं में किसी बिंब का निर्माण करने में स्वयं ही सक्षम है, उसके लिए किसी प्रकार के विभिन्न प्रकार के अलंकरण, अलंकार, रसछंद इत्यादि की जरूरत नहीं है। अति यथार्थवादियों का बिंब विधान भी बड़ा दुर्बोध होता है। बिंब मतलब होता है इमेज। बाहर में हमने कोई चीज देखा और कल्पना के द्वारा हम अपने मन में उसका एक बिंब बना लेते हैं, इमेज बना लेते हैं, इसलिए इनका बिंब विधान भी बड़ा दुर्बोध होता है। कभी कभी तो कविता कविता ना रहकर गद्य के स्तर पर पहुंच जाती है और वह भी ऐसा गद्य जिसे आसानी से समझा नहीं जा सकता। तो इस प्रकार जब ये कविता लिखते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि इनकी कविता में चूंकि कोई व्यवस्था नहीं है, कोई ऑर्डर नहीं है, तो यह ऐसा गद्य जैसी प्रतीत होती है इनकी कविता। और कभी ऐसा गद्य जो हमको समझ में नहीं आता, मतलब बहुत ही कठिन है इन लोगों को समझना। अब हम देखते हैं अति यथार्थवादी की, यथार्थवाद की प्रमुख प्रवृत्तियां तथा मान्यताएं, क्या क्या विशेषताएं और मान्यताएं। अति यथार्थवाद की पृष्ठभूमि तथा विकास की परिस्थितियों के आधार पर इसकी प्रमुख प्रवृत्तियां तथा मान्यताएं इस प्रकार हैं। आइए देखते हैं। यथार्थ के चरम रूप को स्वीकृति। अति यथार्थवाद बाह्य जगत के यथार्थ से आगे जाकर मानव मन के अंतर्मन की गहरी गुफा में छुपे हुए यथार्थ को भी प्रत्यक्ष करता है प्रत्यक्ष करता है। वह यथार्थ बाहरी संसार का हो या आंतरिक जगत का, उसे पूर्ण नग्न सत्य के रूप में देखा और स्वीकार किया जाता है। दोनों ही स्तरों पर विभत्सता और कुरूपता से नजरें नहीं चुराई जाती, बल्कि इन्हें बेबाकी से सामने लाकर चित्रित किया जाता है।
इसीलिए कई आलोचकों के मत में साहित्य या कला के क्षेत्र में अति यथार्थवादी रचनाएं विभत्स, जुगुप्सापरक और समाज के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती हैं। यद्यपि इन रचनाओं में नग्नता तथा विकृतियों का चित्रण खुलकर हुआ है, तथापि यहाँ हम केवल उनकी प्रवृत्तियों की पहचान कर रहे हैं, उनके गुण दोष का विवेचन नहीं कर रहे हैं। तो अति यथार्थवाद का क्या कहना है कि हमारे मन में छिपी हुई जो भावनाएं हैं, जो कुंठाएं हैं, यौन लिप्साएं हैं, दमित इच्छाएं हैं, दमित वासनाएं हैं, मतलब बाहरी दुनिया की भी सच्चाई और हमारे आंतरिक दुनिया की भी सच्चाई को नग्न रूप में, यथार्थ रूप में उजागर कर देना, मतलब चाहे वह कितना ही घृणित क्यों ना हो। मतलब कई बार लोग ऐसे लोगों के साथ संबंध स्थापित करना चाहते हैं कि जो सामाजिक दृष्टिकोण से वर्जित हैं, उनके मन में ऐसी गंदी भावनाएं भी आती है, मतलब जो दमित इच्छाएं, जो दमित वासनाएं उनके मन में आती हैं, जो सामाजिक मापदंडों के हिसाब से गलत है, धार्मिक मापदंडों के हिसाब से गलत है, और जो कुरूप है, जो विभत्स है, लेकिन यथार्थवाद का चरम स्थिति है, इसको इनके हिसाब से बेबाकी से कला अथवा साहित्य में चित्रित किया जाना चाहिए। इसीलिए कई आलोचकों का यह मानना है कि इन सभी घृणित बातों का, विभत्स बातों का चित्रित करने के कारण जो यथार्थवादी जो रचनाएं हैं बहुत ही विभत्स, जुगुप्सा परक और घृणित हो गई हैं। मतलब इनको पढ़ने से, क्योंकि इसमें नग्नता और विकृतियों का खुलकर चित्रण हुआ है। लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ इनकी विशेषताएं बता रहे हैं, गुण दोष का विवेचन नहीं कर रहे हैं। तो हिंदी में भी यह प्रवृत्ति किन साहित्यकारों में पाई जाती है? ऋषभ चरण जैन का वैश्य पुत्र, रहस्यमयी दिल्ली का कलंक, मतलब इसमें यही सारी चीजें वर्ण, इनका वर्णन किया गया है। तथा पांडे बेचन शर्मा उग्र, दिल्ली का दलाल, बुधवा की बेटी, चंद हसीनों के खतूत के उपन्यासों में पाई जाती है। तो इन रचनाकारों के साहित्य में अति यथार्थवाद के दर्शन होते हैं। तो यहाँ पर कहने का भाव यह है कि जो दमित इच्छाएं हैं, जो वासनाएं हैं, जो कुंठाएं हैं, इन सभी का ही यहाँ पर उल्लेख किया गया है। अब दूसरा है अवचेतन में स्थित यथार्थ को अधिक महत्व। अवचेतन मतलब क्या होता है? जो हमारे सब कॉन्शियस माइंड है, जो चेतन और अचेतन का, अचेतन के बीच का हिस्सा है। अति यथार्थवाद का मानना है कि जल में डूबे हिमखंड मतलब आइसबर्ग के समान मनुष्य की वास्तविक प्रकृति के भी एक बहुत छोटे से अंश को ही बाहरी जगत व्यवहार में देखा जा सकता है। मतलब बाहरी जगत में हम जो व्यवहार करते हैं ना, हमारे वास्तविक व्यक्तित्व का बहुत छोटा सा हिस्सा है, क्योंकि सारी गंदगी तो उसके नीचे नीचे है। जैसे हमारे कोई हमने बेडशीट बिछाया हुआ है ऊपर, और नीचे जो गद्दा बिछा हुआ है बहुत ही गंदा है। हमारा जो गद्दा बिछा हुआ है वो बहुत ही गंदा है, और हम उसके ऊपर एक बहुत ही साफ सुंदर बेडशीट डाल देते हैं, तो हमको लगता है कि नीचे वाला हिस्सा भी साफ सुथरा होगा, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। तो ठीक वैसा ही है। तो जो हमारा चेतन मन है जिसके हिसाब से हम व्यवहार करते हैं वो तो साफ सुथरा अच्छा लगता है, लेकिन उसके अंदर में जो भावनाएं छुपी हुई है अर्ध चेतन मन में अथवा अचेतन मन में, वो बहुत ही गंदी है, विकृत है।
उसके मानसिक यथार्थ का बहुत बड़ा अंश तो अवचेतन में स्थित होता है, सबकॉन्शियस माइंड में। संपूर्ण तथा सही यथार्थ की सच्चे मायने में पहचान करनी हो तो उस अचेतन अंश को पहचानना और सामने लाना जरूरी है। इसके लिए स्वप्न तथा सपने जैसी मना स्थितियों का और इन स्थितियों में उभरने वाले मानसिक बिंबों का विश्लेषण जरूरी है। तो ठीक इसी प्रकार हमारे जीवन में हमारे हमारा जो व्यक्तित्व का बहुत बड़ा हिस्सा क्या है, अंदर छुपा हुआ रहता है, आधा चेतन मन में अथवा अवचेतन मन में। तो इस अंदर में जो छुपे हुए हिस्से हैं, जो हमारी मान हमारे मन के अंदर में जो विकृतियां हैं, जो यौन कुंठा है, दमित इच्छाएं हैं, जो वासनाएं हैं, इनको पहचानना, इनको सामने लाना बहुत ही जरूरी है। और इसके लिए हमारा जो अर्धचेतन मन है, क्योंकि हमारी जो दमित इच्छाएं हैं, जो वासनाएं हैं, तो जब हम सपना देखते हैं तो ये इन्हीं इन्हीं को हम देखते हैं। मतलब जो दमित इच्छाएं, जो वासनाएं अचेतन मन में है, जब हम सोते रहते हैं तो ये अर्धचेतन मन वाले बीच के हिस्से में आ जाते हैं और इसी के कारण हमको सपना दिखाई देता है। तो कई चीजें जो वर्जित हैं, जो वास्तव में हम नहीं कर पाते हैं, तो हमको सपने में दिखाई देते हैं और सपनों में हम उनको साकार करते हैं, उन कामों को करते हैं। तो ऐसी मना स्थितियों को भरने वाले मानसिक बिंब, तो उस समय जो चित्र बनते हैं, जो मानसिक बिंब बनते हैं, जो सपने हम देखते हैं, उनका भी विश्लेषण करना जरूरी है, उनका भी चित्रण करना जरूरी है। मा, तीसरा, मानव की आदिम वृत्तियों का चित्रण। अति यथार्थवाद के अनुसार अपने अंतर्मन में मानव पशु वृत्तियों से ऊपर उठ नहीं, नहीं पाए। तो आपने देखा होगा कि जो पशु हैं, पशु पक्षी हैं, जहां भी उनका मन होता है वे अपना संबंध बना लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, कुछ भी पी लेते हैं, उनके ऊपर कोई नियम नैतिक कानून लागू नहीं होते, विशेष रूप से यौन संबंधी मामलों में, है ना। उनके मन में कुछ नहीं है, बिल्कुल प्राकृतिक है, जहां भी मन पड़ता है वो अपना शुरू हो जाते हैं। तो इससे मानव का जो मन है, मानव का मन भी इन पशु वृत्तियों से उठ नहीं पाता। बस वह चेतन मन का जो दबाव रहता है, सामाजिक और नैतिक जो मूल्य हैं उनसे वह बंधा हुआ है, और जो कानून कानून जो व्यवस्था है समाज में उससे वह बंधा हुआ है। इसलिए क्या है, उनसे तो ऊपर उठ नहीं पाया, लेकिन मन में भावना जरूर विद्यमान रहती है। तो फ्रायड के सिद्धांत से उसे अपनी इस धारणा की पुष्टि मिली कि मानव के अंदर पशु सुलभ वृत्तियों, वासना और भोग इच्छा दबाई जाकर कुलबुलाती रहती है। तो जैसे पशुओं के अंदर में जो वृत्तियां हैं, जो वासना की जो भावना है, जो काम की भावना है, वैसी सारी भावनाएं मनुष्यों के अंदर में भी है, चाहे स्त्री हो या पुरुष, उनके अंदर में भी ये सारी भावनाएं हैं, वासना और यौन कुंठा उनके अंदर में विद्यमान है, जो कुलबुलाती रहती है, जो तुष्ट नहीं हो पाती वह संतुष्ट नहीं हो पाते। तो फ्रायड का यह मानना है। तो ये दमित वासनाएं जो इच्छाएं होती है हमारे अचेतन मन में दबी रह जाती हैं। अति यथार्थवादी रचनाओं में इन दमित कामनाओं तथा वासनाओं का, मानव के विशृंखलित मना स्थिति का बिना किसी पर्दे या दुराव छिपा के बेबाक चित्रण मिलता है। यौन समस्याओं तथा क्रियाओं का अंकन भी इस साहित्य में खुलकर हुआ है। तो यथार्थवादी साहित्यकार है, तो जैसे समलैंगिक संबंध जो होते हैं, जो लेस्बियन रिलेशनशिप्स होते हैं, या फिर जो दमित कामनाएं, जो दमित इच्छाएं होती है लोगों के अंदर में, मतलब प्राय जैसे आपने वो शेखर एक जीवनी साहित्य में आपने पढ़ा होगा, गे की एक गे के उपन्यास है शेखर एक जीवनी। तो मानव मन में जो दमित कामनाएं हैं, जो दमित वासनाएं, विशृंखल मना स्थिति, मतलब मन में आने वाले रैंडम विचार हैं जिन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं है। आपने देखा होगा कि दिन भर हम बहुत सारी बातें सोचते रहते हैं जिन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता।
लेकिन हम जब साहित्य में जब लिखते हैं, कुछ गीत गजल लिखते हैं या फिर कुछ लिखते हैं, तो हम सोच समझ कर लिखते हैं, विवेक का इस्तेमाल करते हैं कि लोगों को बुरा ना लगे, यौन विकृतियों का हम वर्णन नहीं करते। लेकिन अतियथार्थवाद में जो मन में दमित कामनाएं हैं, जो इच्छाएं हैं, यौन कुंठाएं हैं, यौन इच्छाएं हैं और हमारी विशृंखलित मना स्थिति है, मन में आने वाले जो विचार हैं रैंडम तरीके से आ रहे हैं, इनका बिना किसी पर्दे या दुराव छिपा का बेबाक चित्रण मिलता है। मतलब अपना दिमाग नहीं लगाना है, अपने तर्क और बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करना है, जो मन में आया लिख डालो। और यौन समस्याओं तथा क्रियाओं का अंकन भी इस साहित्य में खुलकर हुआ। तो यौन समस्याएं जो हैं, जैसे कई लोगों को समलैंगिक संबंध पसंद है, कई लोग ट्रांसजेंडर होते हैं, अलग अलग प्रकार के लोग होते हैं, उनकी यौन रुचियां भी अलग अलग होती हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं और कई प्रकार के होते हैं। तो यौन समस्याओं तथा क्रियाओं का अंकल अंकन भी इन सभी साहित्य में खुलकर हुआ है। बेसिक रूप से अगर आप मैं कहूँ एक लाइन में, तो इनका सारा संबंध क्या है, फ्रायड का जो सिद्धांत है कि जो कला अथवा साहित्य है हमारे मन में जो, जो दमित इच्छाएं हैं, यौन कुंठाएं हैं, उसी का मूर्त रूप है, यही इनका मानना है। और रूढ़ियों का नकार, तो इनका मतलब है नग्न यथार्थ का चित्रण करना, मन की गंदगी का चित्रण करना एज इट इज. रूढ़ियों का नकार करना, अति यथार्थवादी रूढ़ियों तथा पहले से मान्य परंपराओं को अनेक स्तरों पर नकारा है। मतलब जो हमारे नैतिक और सामाजिक जो मापदंड हैं, शास्त्रीय और साहित्यिक मापदंड है, उनको इन्होंने नकार दिया। साहित्य तथा कला की विषय वस्तु में अब तक जो प्रसंग वर्जित थे उन्हें इसने बेझिझक उठाया है। पहले यह माना जाता था कि साहित्य और कला में इन सभी चीजों का मतलब लोगों के मन की जो इच्छाएं हैं, विकृतियां हैं, उनका उल्लेख नहीं होना चाहिए, उनका इस विषय वस्तु के रूप में नहीं लिया जाता था। लेकिन इन्होंने क्या किया, इसको बेहिचक उठाया, विकृत मानसिकता को। उनकी प्रस्तुति में भी इसने पारंपरिक नैतिकता तथा मर्यादा को नकार दिया है और श्लीलता अश्लीलता की बहस से परे स्पष्ट भाषा में नग्न यथार्थ के चित्रण को अपना लक्ष्य माना है। मतलब अब नग्नता का चित्रण करेंगे, यौन कुंठाओं का चित्रण करेंगे, दमित इच्छाओं और वासनाओं का चित्रण करेंगे, तो उनकी भाषा का स्तर भी वैसे ही रहेगा। इसीलिए इन्होंने भाषा और व्याकरण के बंधन को भी स्वीकार नहीं किया। और नग्न यथार्थ और लोगों की नग्नता का चित्रण इनको करना है तो इनकी भाषा का स्तर भी वैसे ही रहा। लेखन की रूढ़ियों को भी इसने तोड़ा, क्योंकि इनकी मान्यता के अनुसार बंधनों में रहकर रचनाकार की कल्पना की मुक्त अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। तो लिखने के भी जो नियम कानून होते हैं साहित्यकारों के, या हिंदी साहित्य या फिर जो पश्चिमी साहित्य है, मतलब साहित्य का एक स्तर होता है, उसके जो नियम कानून होते हैं, इसको भी उन्होंने तोड़ दिया, उसकी बेड़ियों को तोड़ दिया। और क्योंकि इनका मानना था यदि आप अपनी कल्पनाओं को स्वच्छंदता पूर्वक साहित्य में अभिव्यक्ति प्रदान करना चाहते हैं तो इन सभी बंधनों को आपको तोड़ना होगा, तभी आप अपने मन की भावना को अभिव्यक्त कर पाएंगे। इसके बाद रचना प्रक्रिया कैसी थी? यथार्थवाद में बौद्धिकता पर बल था, किंतु अति यथार्थवाद के अनुसार रचना की प्रक्रिया सायास या सोची समझी न होकर स्वतः स्फूर्त होती है। यथार्थवाद में भले ही बाहरी यथार्थवाद, बाहरी यथार्थ का चित्रण होता था, लेकिन उसमें तर्क और बुद्धि का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन अति यथार्थवाद में मन पर बुद्धि और तर्क का कोई नियंत्रण नहीं है। हमारे मन में अनायास जैसी भावनाएं आ रही हैं, चाहे विकृत भावनाएं ही क्यों ना हो, उनका वैसे ही उल्लेख कर देना है।
इस पर न बुद्धि का नियंत्रण होता है, न सौंदर्य शास्त्रीय या नैतिकतावादी नियमों का। तो मन में भावनाएं आ रही है, मन में विचार आ रहे हैं, इनको लिखते चले जाइए। आपको यह नहीं सोचना है कि यह साहित्यिक दृष्टिकोण से, सौंदर्य शास्त्रीय दृष्टिकोण से, नैतिकतावादी दृष्टिकोण से या धार्मिक दृष्टिकोण से सही है या गलत। विचार जिस प्रकार हमारे मन में अनायास स्फुरित होते हैं, उनका उसी प्रकार अनायास अनुलेखन ही रचना कर्म है। इसलिए इस सिद्धांत में रचना को विचारों का श्रुत लेखन भी कहा गया है। श्रुत लेखन मतलब स्टेनोटाइपिंग। जिस प्रकार आशुलिपि या स्टेनो लिखवाई गई बात को अपनी तरह से किसी भी प्रकार के नियंत्रण या सुधार के बिना ज्यों का त्यों उतार देता है, उसी प्रकार अति यथार्थवादी कृतिकार अपने मन में उठने वाले भावों को बेरोक टोक ज्यों का त्यों अभिव्यक्त कर देता है। किसी भी प्रकार के नियंत्रण या नियमन के पक्ष में यह सिद्धांत नहीं है। रचना प्रक्रिया और अभिव्यक्ति के स्तर पर भी इसमें यही बात लागू होती है। तो जो स्टेनो होते हैं, जो ऑफिसर्स के जो आशुलिपिक होते हैं, उनको जब डिक्टेशन देते हैं ऑफिसर, तो एज it is वो नोट कर लेते हैं, वो अपनी तरफ से कोई दिमाग नहीं लगाते। जैसा उन्होंने बोला फटाफट उन्होंने उसको लिख लिया, अपना दिमाग बिल्कुल भी नहीं लगाते, वर्ड टू वर्ड वैसे उसको टाइप कर देते हैं, है ना, अपना नोट करने के बाद उसको टाइप कर देते हैं। वैसा ही अति यथार्थवादियों की रचना प्रक्रिया है कि मन में जो भी विचार आ रहे हैं उन विचारों को एज it is लिख देना, यह भी नहीं देखना कि यह एक प्रॉपर ऑर्डर में है कि नहीं, बेतरतीब ढंग से लिखते चले जाते हैं। और इस पर यह नैतिक और साहित्यिक जो मापदंड है उनका भी इन पर असर नहीं होता। उनके मन में कुछ विचार आया उसको उन्होंने लिख दिया, चाहे वह सामाजिक और नैतिक और धार्मिक दृष्टिकोण से सही है कि गलत है क्या है, तो इस प्रकार उनके मन में जो भी विचार आए बेरोक टोक उसको लिख देते हैं। तो यही इनकी रचना प्रक्रिया और अभिव्यक्ति के स्तर पर यही बात लागू होती है स्टेनो की तरह। इसीलिए इसकी कृतियों में चर्चित पात्र ही नहीं, स्वयं रचनाकार के मन का भी नग्न यथार्थ झलकता है। तो इसीलिए जब हम इनकी रचनाओं को पढ़ते हैं तो न केवल इनके कैरेक्टर, कैरेक्टर भी ऐसे होते हैं ओपन <laughs> मतलब नग्न यथार्थ का चित्रण करते हैं, और जो रचनाकार की जो भावनाएं हैं वे भी हमको एट रैंडम तरीके से हमको दिखाई देती है उनकी रचनाओं में, जो झलकती है। तो ये जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। यथार्थवाद और अति यथार्थ में बेसिक जो अंतर है, मुख्य अंतर क्या है उसको मैं बता रहा हूं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है। यथार्थवाद जहां वस्तु परकता अर्थात बाहरी जगत के तथ्यों की ओर उन्मुख है, अति यथार्थवाद का रुख आत्मपरकता अर्थात रचनाकार की अपनी मानसिकता की ओर। तो यथार्थवाद क्या है? बाहरी दुनिया का चित्रण करता है, बाहरी जगत के तथ्यों का चित्रण करता है जैसा भी है, एज it is, बिना कोई मिर्च मसाला लगाए, जैसा उसने देखा वैसा लिख दिया बाहरी दुनिया के बारे में, वह है यथार्थवाद। लेकिन अति यथार्थवाद क्या है? अंदर की दुनिया, हमारे मन की जो भीतर की जो दुनिया है, एक दुनिया जो समानांतर है हमारे मन में, मस्तिष्क में बसी हुई है, उस दुनिया की ओर, आत्मपरकता की ओर, मतलब रचनाकार की जो अपनी मानसिकता है, रचनाकार का जो अपना मन है, उसकी ओर उन्मुख है। तो बेसिक अंतर है, यथार्थवाद बाहर की दुनिया का चित्रण करता है यथार्थ चित्रण, अति यथार्थवाद मन के भीतर की दुनिया का चित्रण करता है, जहां पर मैक्सिमम चीजें क्या है, यौन विकृतियां हैं, यौन कुंठाएं हैं, दमित इच्छाएं हैं, दमित वासनाएं हैं और यौन समस्याएं हैं।
सेक्स से रिलेटेड सारी चीजें हैं बेसिकली इसमें। अतियथार्थवाद का मूल्यांकन, अब हम देखते हैं अतियथार्थवाद का वैल्यू क्या है, मूल्य क्या है, मूल्यांकन। अतियथार्थवाद ने कथ्य और विषय वस्तु, कथ्य मतलब कहने का तरीका, स्टाइल, एंड विषय वस्तु मतलब कंटेंट के स्तर पर पारंपरिक नैतिकता के नियमों को तोड़ा, तो शिल्प के स्तर पर रचना के पारंपरिक नियमों, रचना का जो शिल्प होता है, जो नियम कानून होते हैं, है ना, शिल्प के स्तर पर शैली, स्टाइल, तो इसके स्तर पर भी पारंपरिक नियमों को तोड़ दिया। चाहे कथ्य हो, कहने का तरीका हो, चाहे विषय वस्तु हो, कंटेंट सिलेक्शन का तरीका हो, चाहे शैली हो, लिखने का जो स्टाइल हो, इन सभी के जो पारंपरिक नियम कानून थे इसको इसको ही नहीं मानते। इस प्रकार यह कला में एक नई मुक्ति तथा विस्तार लाया। तो कला में एक नई चीज लेकर आया, किसी भी प्रकार के बंधनों को नहीं मानना। अरे इससे बहुत सारे लोग इससे लिखने के लिए उनमुख वो हो गए, क्योंकि नियम कानून तो है नहीं, और जहां पर नियम कानून नहीं है, अराजकता अराजकता है, वहां पर भीड़ बहुत होती है। जीवन के अज्ञात या अल्पज्ञात पक्षों को इसने खोला, मतलब जीवन के जो रहस्यमय जो चीजें थी, जो हमारे अचेतन मन में अथवा अर्धचेतन मन में जो विद्यमान जो भावनाएं थी, उनको उजागर करने के लिए एक मौका लेकर आया, सहजता लेकर आया। इस प्रकार यथार्थवाद की जो एक कमी थी, केवल इंद्रियों से ग्रहण करने वाले जगत से उसका सरोकार, इसे इसने दूर किया। किंतु सत्य के एक पक्ष का चित्रण करते करते अति अति यथार्थवाद केवल उसी पक्ष तक सीमित हो गया। अब जो हमारा यथार्थवाद था, यथार्थवाद में केवल बाहरी दुनिया का चित्रण किया जाता था, मन की कोई भूमिका नहीं थी, तो वह भी एकांगी था। तो इसने उसकी कमी को दूर कर दिया कि यथार्थवाद जो केवल बाहरी दुनिया का चित्रण करता था, यथार्थ चित्रण, उसको दूर करके इन्होंने उसका रुख किधर मोड़ दिया, मन के अंदर की तरफ इन्होंने इसका रुख मोड़ दिया। लेकिन किंतु सत्य के एक पक्ष का चित्रण करते करते अति यथार्थवाद केवल उसी पक्ष तक सीमित रह गया। लेकिन इन्होंने बाहरी दुनिया से ज्यादा महत्व किसको दे दिया, मन के अंदर की दुनिया को इन्होंने महत्व दे दिया, इसलिए यह आंदोलन भी एकांगी हो गया और यह केवल सत्य के एक ही पक्ष का चित्रण करते करते उसी पक्ष तक सीमित रह गया, मन के अंदर की दुनिया। मानव मन की दमित कुंठित भावनाओं का चित्रण करते करते, और दमित और कुंठित भावनाएं कौन सी है, अधिकांश भावनाएं यौन भावनाएं हैं, यौन कुंठाएं हैं, दमित इच्छाएं हैं, दमित वासनाएं हैं। तो इनका चित्रण करते करते वह यथार्थ के अन्य रूपों से मानव मन के सुंदर पक्ष और बाह्य जगत के सत्य से विमुख हो चले। तो मानव मन में सिर्फ गंदी चीजें ही बस नहीं है, केवल यौन कुंठाएं, यौन विकृतियां ही नहीं है मन के अंदर में, मन के अंदर में बहुत सारी अच्छी भावनाएं भी हैं, तो उसका इसमें उल्लेख नहीं होता था। और बाहरी जगत की दुनिया है, बाह्य जगत का जो सत्य है, जो नैतिकता है, जो मानव मूल्य है, जो सत्य और अहिंसा और परोपकार की जो भावना है, इससे भी यह विमुख हो गया। इस तरह शिल्प के क्षेत्र में जरूरत से ज्यादा व्यक्तिपरकता के साथ साथ यह अस्पष्टता और अराजकता ले आया। इन इन कारणों से इसकी शक्ति इसकी सीमा बन गई। और शिल्प के क्षेत्र में इनका शिल्प कैसा था, सिर्फ एक व्यक्ति अपने मन की भावनाओं को अभिव्यक्त अभिव्यक्ति प्रदान कर रहा है। आत्मपरकता की ओर इनकी इनका ज्यादा रुझान था। आत्मपरकता मतलब मैं और मैं बस, मतलब मैं, मेरा अस्तित्व, मेरी भावनाएं, मतलब मैं मैं वाली जो भावना होती है, जो अहम या ईगो होता है, व्यक्तिपरकता, तो इसके कारण क्या हो गया, रचनात्मक क्षेत्र में बहुत ज्यादा अराजकता आ गई। नए नए लोग आए और अपने मानसिक विकृतियों और इन सब चीजों का वो लोग वर्णन करने लगे कला और साहित्य के क्षेत्र में। इससे क्या हो गया, यह अराजक और अस्पष्टता की भावना वहां पर व्यापक रूप में फैल गई साहित्य और कला के क्षेत्र में, और इस कारण ही जो इसकी शक्ति थी वही इसकी सीमा बन गई और इसका पतन शुरू हो गया। अब हम निष्कर्ष में देखते हैं, पूर्व स्थापित मान्यताओं और नियमों की अवहेलना के फलस्वरूप अति यथार्थवादियों का साहित्य अपने स्वरूप में पूर्णतः अव्यवस्थित और अराजक है, क्योंकि जो अति यथार्थवादी जो साहित्यकार अथवा कलाकार हैं वे पूर्व स्थापित जो साहित्य के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, धार्मिक क्षेत्र में जो नैतिक और सामाजिक जो मापदंड है, जो मूल्य है उन और जो नियम कानून है, उनकी इन्होंने अवहेलना कर दी और इसके कारण यह क्या हो गया, यह साहित्य आंदोलन क्या हो गया, अव्यवस्थित हो गया, अराजक हो गया। अति यथार्थवादियों की इसी साहित्यिक अराजकता ने उनके संप्रेषण विधान को नष्ट किया, जिसके कारण धीरे धीरे यह आंदोलन कमजोर होता गया। तो अब क्या हो गया, इससे अराजकता फैल गई और अराजकता फैलने का कारण यह हो गया, इसका कारण क्या हुआ कि इनका संप्रेषण विधान था। साहित्य का मुख्य उद्देश्य है कि साहित्य अथवा कला के माध्यम से आप कुछ संप्रेषित करते हैं, समाज को कुछ देते हैं, कुछ कम्युनिकेट करना चाहते हैं। तो इनका संप्रेषण विधान यह समाप्त हो गया, क्योंकि इनमें कोई ऑर्डर ही नहीं था, जैसा पाते थे वैसा लिखते थे, तो धीरे धीरे यह आंदोलन कमजोर हो गया। अति यथार्थवादी साहित्य के प्रमुख विषय कौन से हैं? प्रेम, लव, विद्रोह, रेवल्ट, अद्भुत, द मार्वेलस और स्वातंत्र, यही है। अर्थात यथार्थवादी साहित्य के यदि मुख्य विषय को पूछता है तो प्रेम, विद्रोह, अद्भुत और स्वातंत्र यह है। यौन लिप्साओं का खुला चित्रण ही उनकी प्रेम स्वच्छंदता है। अब प्रेम स्वच्छंदता क्या है? प्रेम की स्वच्छंदता मतलब यौन लिप्साओं का खुला चित्रण करना। कोई भी किसी के साथ हाँ, यौन संबंध बनाना चाहता है और उसका अपने साहित्य में उल्लेख करता है। विद्रोह के नाम पर वह समाज, धर्म, नीति, तर्क आदि संबंधी सभी पूर्व मान्य सिद्धांतों और परंपराओं के विध्वंसक हैं। तो ये अपने आप को विद्रोही कहते हैं, क्रांतिकारी कहते हैं। और इनका विद्रोह क्या है कि समाज और धर्म और नीति और तर्क के संबंध में जो पूर्व मान्यताएं हैं, जो नियम कानून है, जो मापदंड है, जो परंपराएं हैं, उनके विध्वंसक हैं, उनको इन्होंने नष्ट कर दिया। वे जीवन को असंगतियों, एब्सर्डिटी से भरा हुआ मानते हैं। अतः साहित्य अथवा कला में जीवन की अभिव्यक्ति का एक ही मार्ग है कि जीवन की असंगतियों, बेहुदगियों एवं विद्रुपताओं को कला साहित्य में स्थान दिया जाना। मतलब हमारे जीवन की जो असंगति है, असंगति में यही सब चीजें आती है, जो कुंठा है, जो संत्रास है, जो पीड़ा है और जो यौन भावनाओं की जो अभिव्यक्ति है, यौन कुंठाएं हैं, यौन लिप्साएं हैं, है ना, कुंठित जो मानसिकता है, उसी को ही कला और साहित्य में अभिव्यक्त करना चाहते हैं। इसलिए इनका जो साहित्य है बेहूदगी, विकृति, गंदगी, इसका चाहते थे कि कला और साहित्य में स्थान दिया जाए।
उनका मानना है कि असंगति मानव मन अथवा जीवन का असली यथार्थ है। तो इनके हिसाब से दुनिया में कुछ भी सुंदर नहीं है, मानव मन के अंदर में कुछ भी सुंदर नहीं है। मानव मन का असली यथार्थ है सिर्फ ये असंगति, कुरूपता, कुंठा। इनके हिसाब से मानव के मन में कोई भी चीज सुंदर नहीं है और यही जीवन का असली यथार्थ है। जीवन की इन असंगतियों के चित्रण के लिए यह आवश्यक है कि अवचेतन मन की मुक्त अभिव्यक्ति हो सके और अनुभूति को यथावत प्रस्तुत किया जा सके। इनका यह मानना था कि जीवन की जो असंगतियां हैं, मतलब हमारे मन के अंदर की जो भावनाएं हैं, अचेतन मन में जो भावनाएं हैं, जो यौन विकृतियां, यौन कुंठाएं अवचेतन अथवा अचेतन मन में विद्यमान है, उन्हीं की अनुभूति को यथावत साहित्य में अथवा कला में चित्रित किया जाए, प्रस्तुत किया जाए। उन्होंने कला को बौद्धिकता की बेड़ियों तथा सभी प्रचलित कला विधानों से पूर्णतः मुक्त करना उचित समझा। उनका मानना था, अति यथार्थवादियों का मानना है कि जो कला अथवा साहित्य में किसी भी प्रकार की जो बौद्धिकता है, तर्क अथवा विचार अथवा विवेक का कोई स्थान नहीं है, और जो, जो प्रचलित कला विधान है, जो साहित्य अथवा कला के जो नियम कानून है, जो मापदंड है, उनसे भी साहित्य और कला को पूरी तरह से मुक्त होना चाहिए। इस तरह उन्होंने साहित्य और कला के क्षेत्र को अत्यंत ही अराजक बना दिया। मुक्त क्रांतिकारी समझते थे लोग अपने आप को। अति यथार्थवाद ने विश्व कला, विश्व साहित्य एवं कला पर गहरा प्रभाव डाला है। साहित्य कला के अतिरिक्त इस आंदोलन ने सिनेमा संसार को भी प्रभावित किया है। तो अति यथार्थवाद ने न केवल हिंदी साहित्य अथवा पश्चिमी साहित्य को ही प्रभावित किया है, बल्कि कला के क्षेत्र के साथ, साहित्य और कला के क्षेत्र के साथ साथ इन्होंने सिनेमा जगत को भी प्रभावित किया है। हिंदी साहित्य पर अति यथार्थवाद का प्रभाव बहुत कम है। हिंदी साहित्य में इसका प्रभाव बहुत कम पड़ा। प्रपद्यवाद पर कुछ प्रभाव अवश्य देखा जा सकता है। एक प्रपद्यवाद करके आंदोलन आया था और इसको नकेनवाद भी कहते हैं, नकेनवाद, नकेनवाद अथवा प्रपद्यवाद। तो प्रपद्यवाद में कौन कौन से साहित्यकार शामिल थे? नलिन विलोचन शर्मा, न से नल, नलिन विलोचन शर्मा, के से केसरी कुमार, तन्ना से नरेश कुमार, नकेनवाद। तो नलिन विलोचन शर्मा, केसरी कुमार तथा नरेश द्वारा प्रवर्तित इस काव्य आंदोलन प्रपद्यवाद अथवा नकेनवाद पर बाह्य तथा अंतर दोनों पर ही अति यथार्थवाद की छाया स्पष्ट है। तो प्रपद्यवाद पर इसका प्रभाव जरूर पड़ा। प्रपद्यवाद के कवियों ने अपना घोषणा पत्र भी प्रकाशित किया था पसपशा शीर्षक से। इन्होंने अपना घोषणा पत्र प्रकाशित किया था अति यथार्थवादियों की तरह, उनका नकल किया था इन्होंने। परंतु इस काव्य आंदोलन का कोई भी स्थायी प्रभाव हिंदी साहित्य पर दिखाई नहीं देता, उल्लेख जरूर होता है। तो इस प्रकार इस काव्य आंदोलन का हिंदी साहित्य में कोई खास प्रभाव नहीं पड़ा। ये कुछ ही साहित्यकार प्रभावित हुए और कुछ उपन्यासकार प्रभावित हुए, तो हिंदी साहित्य में इसका कोई खास प्रभाव नहीं पड़ा। इसके साथ ही साथ मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यदि आप इस ये कॉन्सेप्ट और इसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो मनोविश्लेषणवाद पर जो मेरा व्याख्यान है, जिसको बहुत ही छात्रों ने बहुत ज्यादा पसंद किया है, सराहा है, उसको आप जाकर जरूर देखें। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और यदि मेरा आज का यह प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।